Hello everyone, I am Jyoti Jha, welcome to NCERT the mind. तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ क्लास थर्ड की EVs workbook chapter 1 Poonam's day out. तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरा चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि एनसीईआरटी से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। तो मैंने आपको इसका चैप्टर जो है वो पहले ही बता दिया है। तो अब ये जो वर्कबुक है ये बहुत ही ज़रूरी होता है बनाना, और आप लोगों के एग्ज़ाम्स आने वाले हैं तो इसके लिए भी वर्कबुक बनाना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप अपना वर्कबुक निकाल लीजिए और मैं आपको बताते जाती हूँ। तो देखिए, पहले अब हम लोग एक बार समरी कर लेते हैं। Summary of the lesson. We see different types of animals around us. देखिए, हम लोग अपने साइड में आसपास बहुत तरह के जानवर को देखते हैं। Some animals live on land, some in water and some on tree. तो कुछ एनिमल्स होते हैं कि वो ज़मीन पे रहते हैं, कुछ पानी में रहते हैं और कुछ पेड़ों पे रहते हैं। Animals move in different ways. They run, jump, hop, crawl, fly और स्विम। तो बहुत सारे जो एनिमल, एनिमल्स के जो होते हैं ना, वो बहुत उनका मूवमेंट जो होता है, चलना फिरना, वो डिफरेंट टाइप का होता है। कुछ दौड़ते हैं, कुछ, अ, कूदते हैं, कुछ, अ, कुछ रेंगते हैं, कुछ उड़ते हैं और कुछ तैरते हैं। तो इस तरह से उनका मूवमेंट होता है। Animals make different sounds. We can recognise them by the sound they make. तो देखिए बच्चों कि बच-, ये एनिमल्स जो होते हैं वो डिफरेंट साउंड निकालते हैं, अलग-अलग तरह के। तो हम लोग उन्हें उसके साउंड से पहचान पाते हैं। In general all the insects, birds, mammals and reptiles are referred to as animals. तो हम लोग जो है जनरली मैमल्स, रेप्टाइल्स ये सब को एक एनिमल्स के तौर पे ही जानते हैं। Mammals give birth to young ones, while bird, reptiles and insects lay eggs. तो देखिए मैमल्स जो होते हैं वो अपने बच्चे को जन्म देते हैं और रेप्टाइल्स, बर्ड्स और इंसेक्ट ये अंडे देते हैं। Birds have beak, they have wings to fly. Birds के पास बीक होते हैं और वो उनके पास उड़ने के लिए पंख होते हैं, वो उड़ सकते हैं। रेप्टाइल्स क्रॉल, और रेप्टाइल्स जो होते हैं वो रेंगते हैं। Insects have 6 feet. Insects जो होते हैं उनके 6 फीट्स होते हैं, 6 पैर होते हैं।
अब देखिए match the animals with their names. आप दो, आपको ये जो एनिमल्स दिए हुए हैं उनको मैच करना है उनके नाम के साथ में। तो देखिए यहाँ पे एंट है, तो एंट को एंट के साथ में मैच किया हुआ है। मैं आपको फिर से बताती हूँ। देखिए ये एंट है, तो ये एंट यहाँ पे एंट है, इसे एंट के साथ मैच कर देना है। और ये स्पैरो है, तो स्पैरो को स्पैरो के साथ में। और उसके बाद ये स्क्वायरल है, स्क्वायरल को स्क्वायरल के साथ में। उसके बाद ये मैना है, मैना को मैना के साथ में। उसके बाद ये चमेलियन है, चमेलियन को इस चमेलियन के साथ में इस तरह से हमें मिक्स करना है। उसके बाद है इधर देखिए पैरोट है, पैरोट को पैरोट के साथ में। उसके बाद ये बटरफ्लाई है, तो बटरफ्लाई को बटरफ्लाई के साथ। उसके बाद ये क्रो है, क्रो को क्रो के साथ में। उसके बाद पीजन, पीजन को पीजन के साथ में, इधर पीजन है, इसके साथ में मैच करना है। उसके बाद है ये देखिए मंकी है, मंकी को मंकी के साथ में कर देंगे, मैच कर देंगे। तो इस तरह से आपका ये वाला मैचिंग वाला हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। Where do the animals sound above live. अब देखिए कि तो देखिए बच्चों, ये जो ऊपर में अभी हमने पढ़ा, ये जो एनिमल्स हैं वो कहाँ रहते हैं, तो हम लिखेंगे इन आवर सराउंडिंग, तो ये हमारे आसपास ही रहते हैं। उसके बाद है how do these animals move, answer in one word. तो एनिमल्स जो होते हैं वो कैसे मूव करते हैं, कैसे उठते बैठते हैं, कैसे चलते हैं, तो इनका जो मूवमेंट है वो हमें लिखना है। तो ए स्पैरो, ए स्पैरो जो होते हैं स्पैरो वो क्या करते हैं, तो फ्लाई करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फ्लाई दिया हुआ है ना, ये फ्लाई करते हैं, तो फ्लाई करते हैं। स्नैक, स्नैक क्या करते हैं, क्रॉल करते हैं, मीन्स रेंगते हैं, वो ज़मीन पे रेंगते हैं। ए फ्रॉग, फ्रॉग हॉप, ये उछलते हैं, कूदते हैं। ए फिश स्विम, ये पानी में तैरते हैं। ए हॉर्स, हॉर्स क्या करते हैं, वॉक करते हैं, ये चलते फिरते हैं, टहलते हैं। Name any two animals that live. तो देखिए आपको दो एनिमल्स का नाम बताना है जो ट्रीज पे रहते हैं। ऑन ट्रीज इधर दिया हुआ है और इधर आपको एनिमल्स का नाम बताना है। देखिए ऑन ट्री है ना दिया हुआ, ऑन ट्री, तो ट्री पे क्या रहते हैं, देखिए स्पैरो और क्रो, ये दोनों ट्री पे रहते हैं। और भी बहुत सारे बर्ड्स हैं जो रहते हैं ट्रीज पे। अब देखिए इन अराउंड पॉन्ड, तो पॉन्ड में क्या रहते हैं, तो पॉन्ड के बारे में अब हमें तालाब में तो डक, डक जो है वो तालाब में रहते हैं और फिश ये तालाब में भी रहते हैं और, अ, समुंदर में भी रहते हैं, नदी में भी रहते हैं। तो इस तरह से हमें लिखना है। अंडर द ग्राउंड, अब देखिए कि ज़मीन के नीचे क्या रहते हैं। ज़मीन के नीचे ये रैट, उसके बाद है स्नैक, ठीक है। इन योर हाउस, अब आपके घर में कौन रहता है? तो देखिए डॉग आपके घर में रहता है, कैट आपके घर में रहता है, ठीक है। तो अब देखिए बच्चों, टिक द करेक्ट आंसर। अब आपको करेक्ट आंसर में टिक करना है। तो देखिए क्या है, ए लायन म्यूज या रोड्स। तो लायन जो है वो क्या करता है, दहाड़ता है, तो हम रोड में यहाँ पे टिक करेंगे। उसके बाद ए डॉग बार्क्स या नीज, तो डॉग्स जो होते हैं वो बार्क करते हैं, भूकते हैं, तो ये बार्क में हम टिक करेंगे। उसके बाद है ए कैट म्यूज या मूज, तो कैट जो होती है वो तो म्याऊं म्याऊं करती है, म्यूज, तो हम यहाँ पे इसे म्यूज म्यू करेंगे, ठीक है, म्याऊं। ए फ्रॉग क्रिप्स या क्रॉक्स, तो फ्रॉग जो होता है वो क्या करता है, क्रॉक्स, तो क्रॉक्स में यहाँ पे हम इसमें टिक करेंगे। ए बर्ड चिरिप्स, चिरिप्स और क्रॉक्स, तो बर्ड्स में हम चिरिप्स करेंगे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। Write the name of animal which make sound as given below. तो अब देखिए कि काव काव कौन करता है। अब जो ये नीचे में दिया हुआ है ये एनिमल्स, इसका जो नाम दिया हुआ है इसमें आपको बताना है कि ये कौन सा साउंड निकालते हैं, ठीक है। काव काव, तो काव काव कौन करता है, क्रो करता है। उसके बाद है मैं मैं, तो मैं मैं साउंड कौन निकालता है, तो गॉट निकालती है, जो बकरी होती है वो। उसके बाद है कुकरू कू, कुकरू कू कॉक करता है। उसके बाद है गुटरगू, गुटरगू पीजन करता है। उसके बाद है टै टै, टै टै पैरोट करता है। उसके बाद है ढेंचू ढेंचू, तो ढेंचू ढेंचू कौन करता है, डंकी, ठीक है। इस तरह से आपने ये वाला देखा कि कौन से एनिमल्स कौन से साउंड निकालते हैं। उसके बाद है give one example of an animal with four legs. तो अब आपको बताना है किस एनिमल्स के फोर लेग्स होते हैं, आपको एक एग्जाम्पल दे के बताना है। तो आप बता सकते हैं कि देखिए डॉग के जो होते हैं फोर लेग्स होते हैं, और भी बहुत सारे एनिमल होते हैं जिनके फोर लेग्स होते हैं, तो आपको सिर्फ एक ही लिखना है यहाँ पे। An animal with long tail, जिसके लंबे पूँछ होते हैं, तो वो एनिमल का नाम लिखना है आपको। तो काउ लिखेंगे, और भी बहुत सारे होते हैं लेकिन आपको एक लिखना है। उसके बाद है An animal with one horn, एक हॉर्न के साथ होते हैं जिनका एक हॉर्न होता है, तो किसका होता है? राइनोसोरस का। उसके बाद है an animal with strong trunk, एक स्ट्रॉन्ग ट्रंक के साथ होता है तो कौन से एनिमल है वो? एलिफेंट, क्योंकि एलिफेंट के पास स्ट्रॉन्ग ट्रंक मीन्स सूंड, सूंड होता है तो होता है उन एलिफेंट के पास। एलिफेंट लिखेंगे। A beautiful bird with blue green long feathers. अब देखिए कि एक ब्यूटीफुल, एक बहुत सुंदर सा बर्ड्स जिसके पास ब्लू ग्रीन कलर का फेदर हो उनके पास, तो कौन सा होगा? पीकॉक। पीकॉक बहुत सुंदर लगता है दिखने में और कितना अच्छा ग्रीन और ब्लू कलर का उनका फेदर होता है। तो देखिए बच्चों, an animal with shell on its back, तो कौन सा ऐसा एनिमल है जिसके बैक में पीठ पर कवच होता है? तो देखिए टॉर्टवाइज होगा, तो मैंने टॉर्टवाइज लिखा है, आप स्नेल भी लिख सकते हैं, टर्टल भी लिख सकते हैं, जिसके जिसका पीठ पे कवच होता है, बिल्कुल ढका हुआ रहता है, बहुत हार्ड होता है ये कवच। और देखिए एक बार मैं फिर से रिवीजन करती हूँ। An animal with one horn, horn means सींग होता है, तो राइनोसोरस के पास होता है एक हॉर्न। उसके बाद an animal with strong trunk, जो स्ट्रॉन्ग ट्रंक के साथ सूंड होता है तो एलिफेंट के पास होता है। A beautiful bird with blue green long feathers, तो फैदर्स मीन्स पर होता है, जो पक्षियों के पर होते हैं ना उन्हें बोलते हैं। तो पीकॉक के पास देखते हैं आप कितना सुंदर उनके पास पर होता है, फैदर होता है ब्लू ग्रीन, कितना अच्छा लगता है देखने में भी। An animal with shell on its back, तो उनके पीठ पे कवच होता है, बहुत हार्ड होता है। आप कभी भी अगर कछुआ को देखेंगे या स्नेल को देखेंगे जो होता है हमारे घर में भी आसपास गीले जगह में वो घूमता रहता है, तो उसको भी देखिएगा, बहुत हार्ड होता है उसका कवच। उसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं। Classify the following animals according to the place where they live. अब देखिए कि अब आपको उनके कैटेगरी के हिसाब से आपको लगाना है कि कौन से एनिमल कहाँ रहते हैं। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा नाम दिया हुआ है, अब आपको इसे सजाना है। तो देखिए लैंड, वाटर, एयर, तो ये तीन लिखा हुआ है इसमें, तो आपको इसमें सजाना है, बताना है कि इसमें कौन से एनिमल कहाँ रहते हैं। तो लैंड पे क्या रहते हैं? काउ, एलिफेंट, उसके बाद लियोपार्ड, जिराफ, डक और टॉर्टोइज, उसके बाद है पीकॉक, उसके बाद है स्पाइडर। ये सब ज़मीन पे रहते हैं। अब देखिए क्या है वाटर में, तो वाटर में स्नैक, क्रोकोडाइल, डक, टोर्टवाइज, उसके बाद है कैब, क्रैब है। उसके बाद है देखिए फिश, टर्टल, ये सब वाटर में रहते हैं, वाटर एनिमल। उसके बाद है देखिए butterfly, parrot, house fly, pigeon, bee, peacock, उसके बाद मैना, ये सब जो है एयर में रहते हैं, उड़ते हैं। तो इस तरह से ये वाला हो गया है। अब देखिए arrange the following animals in the increasing order of their size. अब आपको साइज के हिसाब से आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है। तो ठीक है, तो देखिए मतलब कि छोटे से बड़े के क्रम में लिखना है। तो सबसे पहले देखिए एक नंबर इस तरह से सजाना है हमें। तो देखिए एक नंबर में एंट, ये सबसे छोटा है। उसके बाद है दूसरे में आपका हो गया कॉकरोच, ये एंट से बड़ा है। उसके बाद थर्ड में लिजार्ड, ये उससे बड़ा है। उसके बाद आपका फोर्थ में हो गया स्क्वायरल, वो उससे भी बड़ा है। उसके बाद फिफ्थ में पैरोट, उसके बाद सिक्स में कैट, सेवेंथ में हॉर्स, उसके बाद है एट में क्रोकोडाइल और नाइन्थ में एलिफेंट। तो देखा छोटे से बड़े में हम लोगों ने कैसे सजाया, सबसे छोटा एंट है और सबसे बड़ा एलिफेंट है। तो इस तरह से आपको भी सजाना है। A pond is a small area of still water. Tick the animal which you can see near pond. अब देखिए कि आप जो जिस एनिमल को आप पॉन्ड में देखते हैं वो आपको लिखना है। अब देखिए आपको वो मतलब एनिमल लिखना है जो कि पॉन्ड के आसपास घूमते हैं, पॉन्ड में नहीं, पॉन्ड के आसपास घूमते हैं। तो आप क्या लिखेंगे, देखिए काउ वो पॉन्ड के आसपास घूमता है, गॉट, एलिफेंट, डंकी, उसके बाद sparrow, horse, buffalo, crane, turtle, duck, frog. तो ये सब पॉन्ड के आसपास घूमते हैं। उसके बाद देखिए क्या है अब, तो देखिए बच्चों ये है आपका activity time. With the help of your thumb prints and fingerprints draw. तो देखिए आप अपने थंब प्रिंट से या फिंगर प्रिंट से आपको ड्राइंग बनानी है। तो देखिए ये पैरोट है, तो ये आप अपने अपना जो है आप थंब, अंगूठा या अपने फिंगर का आप प्रिंट्स लीजिएगा यहाँ पे और उससे आपको ड्राइंग करनी है। तो देखिए यहाँ पे मेरी बेटी ने बनाया हुआ है ड्राइंग, तो आप भी अपनी बुक में इसी तरह से ड्राइंग बनाएंगे। उसके बाद है draw pictures of any one animals that can.
अब देखिए आप इसमें से कोई एक एनिमल का ड्रॉ कर सकते हैं जिसे आप बना सकते हैं। ये तीन दिया हुआ है तो इसमें भी ड्रॉ करना है। उसके बाद है paste picture of any one animal that have. तो इसमें से कोई एक एनिमल का पिक्चर आपको पेस्ट करना है यहाँ पे। अब देखिए आगे क्या है, using one of your palm draw a beautiful peacock as shown below. अब देखिए ये जो है ना, यहाँ पे एक तो पिक्चर दिया हुआ है, ये पीकॉक का पिक्चर बन गया है, वो भी आपका पूरा जो है हथेली उसका आपको रखना है, पूरा छाप लेना है उसका, अपना पूरा हाथ रख देना है बुक के ऊपर और उसको अच्छे से पेंसिल के हेल्प से आपको एक पिक्चर बनाना है जिस तरह से यहाँ पे दिया हुआ है उसी तरह से, और उसको आपको स्केचिंग करना है। तो ये देखिए ये मेरी बेटी ने बनाया है। तो इस तरह से आपको भी अपने बुक में इसी तरह से बनाना है। तो देखिए बच्चों आपको कैसा लगा पढ़ के, अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपने एग्ज़ाम्स का तैयारी कीजिए और इस वर्कबुक को आप बार-बार बनाइए ताकि आपका रिवीजन हो सके। तो चलिए bye, take care, thanks to watch my video.